प्रोटीन को बनने में हे जरूरी बनाने में सहयता करती है, साथ ही स्खिन और हॉर्मोन की बनने में भी सहयता करती है, और बच्चों के ग्रोथ के लिए भी प्रोटीन की सही मात्रा जरूरी है, सोध में ये भी पाया गया है कि डायेट में अधिक मात्रा में प्रोटीन लेने से बैली फैक्ट लूज होता है औ और मसल स्ट्रॉंग होते हैं RDI के अनुसार महिलाओं को हर रोज 46 ग्राम प्रोटीन तथा पूर्सों को 56 ग्राम प्रोटीन लेना चाहिए तो चलिए जान लेते हैं इसके सोर्सेज क्या है अन्डा एक सुपर फूड है इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन के साथ बहुत सारे एसेंसियल न्यूट्रियंट्स भी पाए जाते हैं इसमें विटिमिन्स, मिन्रेल्स, हेल्दी फैट तथा एंटि आक्सिरेंट पाए जाता है जो आँखों को स्वस्त रखने में साहता क एक वाइट प्रोटीन होता है एक अंडे में 6 ग्राम प्रोटीन होता है और 78 क्यलोरीज पर जिन्हें अंडे से अलर्जी है उनके लिए यह सही नहीं है उनके लिए और भी प्रोटीन के सोर्सिस हैं चलिए उनके बारे में जानते है नमबर 2 आमंड्स आमंड्स में भी प्र प्रती 28 ग्राम बादा में 15% प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है इसी तरह पिस्ता में 13% तथा काजू में 11% प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है नामबर 3 चिकन चिकन में भी भरपूर मात्रा में प्रोटीन पाई जाती है एक roasted chicken breast में लगबग 53 ग्राम्स प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है सबसे अच्छी बात है इसे cook करना असान है और इसके बहुत सारे recipes उपलब्ध है 4. Oats Oats में healthy fiber, manganese, magnesium, vitamin B जैसे nutrients के साथ प्रोटीन भी पाई जाती है 1 cup oats में 11 gram protein तथा 307 calories होती है 5. Cottage cheese यानी छेना जिसमें fat तथा calorie दोनों की ही मात्रा कम पाई जाती है इसमें परियाप्त मात्रा में calcium, phosphorus, selenium, vitamin B12, vitamin B2 इत्यादी और भी nutrients मोजूद है 1 cup याने 226 gram पनीर में 28 gram protein की मात्रा पाई जाती है और भी कई तरह के cheese में भी protein की मात्रा अधिक पाई जाती है 6. Greek yogurt यानी छाना हुआ दही जो कि बहुत थेक होता है इसमें भी protein के साथ साथ और भी कई nutrients पाई जाती है 170 gram Greek yogurt में 17 gram protein पाया जाता है यदि Greek yogurt उपलब्ध ना हो तो normal दही भी ले सकते हैं इसमें भी भरपूर मात्रा में protein की मात्रा पाई जाती है 7. दूद दूद को एक संपूर्ण भोजन वाना जाता है इसमें लगभग वो सारे nutrients उपलब्ध है जिनके हमें जरूरत है तभी तो छोटे बच्चे सिर्फ दूद के साहरे ही बड़े होते हैं इसमें high quality protein, calcium, phosphorus तथा vitamin B2 भी पाया जाता है जिन्हें गाई के दूद से allergy है वो सोया बीन का दूद भी ले सकते हैं एक कप गाई के दूद में 8 gram protein होता है वहीं एक कप सोया milk में 6 gram protein पाया जाती है 8. ब्रोकली ब्रोकली एक healthy vegetable है इसमें vitamin C, vitamin K, fiber और potassium पाया जाता है इसमें bioactive nutrients भी पाया जाता है जो cancer से बचने में भी साहता करती है एक कप कटे हुए ब्रोकली में 3 gram protein की मात्रा पाया जाती है 9. डाल डाल में भरपूर मात्रा में fiber, magnesium, potassium, iron, folate, copper, manganese तथा और भी onion nutrients पाया जाते हैं डाल सबसे अच्छा vegetarian protein source है एक कप उबले हुए डाल में 18 gram protein की मात्रा होती है डाल के साथ साथ सोया बीन, राजमा तथा चना में भी परियाप्त मात्रा में protein पाया जाती है 10. कद्दू के बीज कद्दू के बीज जिने हम कभी कभी फेंक देते हैं उनमें भी परियाप्त मात्रा में protein के साथ iron, magnesium, gin, कित्यादी पाया जाती है 28 gram कद्दू के बीज में 9 gram protein पाया जाती है 11. मज़ली हर तरह के मज़ली में परियाप्त मात्रा में protein के साथ और भी essential nutrients पाया जाते हैं मज़ली में भरपूर मात्रा में omega 3 पाया जाती है जो दिल को स्वास्त रखने में साहता करती है 12. मुंगफली मुंगफली में परियाप्त मात्रा में प्रोटीन, फाइबर तथा मैगनेसियम पाय जाता है वजन कम करने में भी ये सहता करती है 28 ग्राम मुंगफली में 7 ग्राम प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है प्रोटीन बॉडी टिश्यू को रिपेर तथा मेंटेन करने के लिए बहुत जरूरी है यह वजन कम करने में सहता करती है बहुत सारे खाद्य पदार्थों में प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है तो प्रोटीन से भरपूर आहार ले और स्वस्त रहें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिए नए वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन को प्रेस करें और कमेंट करना ना भूलेगा थैंक्यू पूर वाच्छेंग